नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल फिल्मी वाणी की नई सीरीज पर जिसका नाम है जाने पहचाने चहरे यूँ तो फिल्मों के हीरो, हीरोईन और यहां तक की विलन की बात सब कर लेते हैं लेकिन कुछ किरदार ऐसे भी होते हैं जो असल जिन्दगी में काफी संगर्चों का सामना करके आगे बढ़े होते हैं लेकिन फिल्मों में बताव लीड अपनी जगा बना पाने में असफल लेते हैं उनको पूरी तरह से दरकिनार कर दिया जाता है और कोई उनकी बात तक नहीं करता पिछले वीडियो में हमने संकेत मात्रे के उपर वीडियो बनाया था जिस पर आप सभी ने काफी अच्छा रिस्पॉंस दिया है दोस्तो उसी रिस्पॉंस को देखते हुए हमने एक मुहिम चला दिये जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसे ही लोगों की कहानिया लेकर सामने आएंगे जिन पर एक वीडियो तो बनता है इसी कड़ी में आज हम बात करने वाले हैं ए राजिंदरन की जिने इस्क्रिन पर देखते ही सायद आपके चेहरे पर एक धीमी मुस्कान जरूर आ जाती होगी एक लंबा पतला सा लीन बॉडी का ये सक्स जिसके सर पर बाल नहीं है चेहरे पर आईब्रो नहीं है बले ही आपकी मुस्कुरहाट का कारण जरूर बन जाते हों लेकिन असल जिन्दगी में फिल्म सेट पर हुए एक हाथसे का सिकार है ये वीडियो के साथ बने रहें बहुत सारी दिल्चस्प बाते ए राजंदरन के बारे में आपको जानने को मिलेंगी दोस्तो ए राजंदरन एक स्री लंकन मोल के एक्टर थे जिनकी फैमली कभी स्री लंका में रहा करती थी लेकिन अब इन्हें भारत की नेशनल्टी मिल चुकी है इसक्रीन पर ए राजंदरन के नाम से मसूर इस सक्स का असली नाम है मोटटई राजंदरन इनका जन्म एक जून साल 1957 को तुतु कुडी तमिलनाडु में हुआ जिसे बिटिस टाइम पीरेड में तुतु कोरीन कहा जाता था दोस्तों इनके माता पिता भाई बहन की जानकारी पूरे इंटरनेट को खगालने के बाद भी नहीं मिल पाई है लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूँ इनके पिता एक इस्टेंट मैन थे और इनके दो बड़े भाई भी इस्टेंट मैन ही थे वैसे तो आप जानते ही होंगे ए राजिंदरन बेसिकली साउथ के एक एक एक्टर हैं जो कि फिल्मों में विलन और कॉमेडियन के तोर पर नजर आते हैं लेकिन बहुत कम लोगों को पता होगा कि इन्होंने अपने केरियर के सुरुवाद बतौर इस्टेंट मैन करी थी सुरुवाती तकरीबन 100 से अधिक फिल्मों तक ये सिर्फ तमिल फिल्मों में बतौर इस्टेंट मैन काम करते रहे इन्होंने बतौर एक्टर स्क्रीन पर डेब्यू करने से पहले ये तकरीबन 500 से अधिक फिल्मों में बाडी डबल के तोर पर काम कर चुके हैं ये सन 1978 से इस काम को कर रहे हैं और इन्होंने सिवाजी गनेशन, मोहन लाल, रजनी कांत, कमल हसन, थला आजीत, थला पती विजय और चिया विक्रम जैसे 80's से 90's के लगबख सभी एक्टर्स की फिल्मों में बतोर बॉडी डबल काम किया है एक इंटर्विव के दोरान राजिंदरन सन ने बताया था कि ऐसे कई इस्टंड के दोरान कई बार उनकी जान भी जाने से बज़ी है उस दोरान टेकनोलोजी इतनी डेवलप हुई नहीं थी और सारे इस्टंड खुदी परफॉर्म करने पड़ते थे दोस्तो एक इस्टंड मैन के तौर पर काम करते रहने के लिए सबसे जरूरी है खुद को पूरी तरह से फिट बनाये रखना ए राजिंदरन अपने 20 से अपनी फिजीक पर काम करते हुए आ रहे हैं दोस्तो ए राजिंदरन फिटनेस फ्रीक हैं ये आज भी सुबा चार बजे उठते हैं एकसरसाइस करते हैं और यही राज है इनकी सॉलिट आइरन बोडी की ये आज भी स्पोर्स में काफी आगे रहते हैं दोस्तो इसी तरह 20 सालों तक ए राजिंदरन परदे के पीछे किसी न किसी लीड हीरो का बोडी डबल बन कर अपनी जान खत्रे में डाल कर काम करते रहे हैं सेट पर इन्हें बिना माइक के चिलाना पड़ता था जोर जोर से आवाज निकालनी पड़ती थी ताकि ये अपने जूनियर्स को कमांड दे सकें दोस्तो एक इंटर्वियो में ए राजिंदरन सन ने बताया था कि उनकी आवाज चार गुना होती थी कमपैर्जन में उस सक्स के जो माइक पर बोल रहा होता था इस वज़ा से इनकी आवाज काफी ज़्यादा रफ हो गई हाला कि बाद में इसी आवाज ने इने फिल्मों में पुस करने का भी काम किया आगे चल कर जब ये अपने काम में अनभवी हो गए तो इन्होंने साउत के दिगज इस्टन डिरेक्टर इस्टन सिवा को असिस्ट भी किया और कुछ फिल्मों के असिस्टन डिरेक्टर भी बन गए दोस्तो ऐसी ही किसी मल्यालम फिल्म की सूटिंग के दोरान ये राजिंदरन सर को एक तलाब में कूदना था ये इससे पहले भी सैकलो बार काफी उचाई से बड़ी बड़ी नदियों में छलांग मार चुके थे ये इनके लिए काफी छोटी बात थी इसलिए इन्होंने बिना सोचे तलाब में छलांग मार दी फिल्म का सीन कुछ यूँ था कि इनको विलन मारता है और ये तलाब में गिर जाते हैं सीन कम्प्लीट हुआ लेकिन राजिंदरन सर को नहाने का मौका नहीं मिला और ये काफी देर तक उसी तलाब के पानी में भीगे रहे दोस्तो उस तलाब का पानी पूरी तरह से पैलूटेट था और उस तलाब में बड़ी बड़ी फैक्टरियों का केमिकल पड़ा हुआ था वही केमिकल इनकी बॉडी में एब्जॉर्ब हो गया दोस्तो इसी वज़ा से विदिन वन मन्त इनके सर के बाल, आइब्रो और मुश्टैचस के बाल धीरे धीरे गिर गए और दुबारा कभी उगे ही नहीं डॉक्टर्स का कहना था कि ये अगर तुरंत नहां लेते तो इन केमिकल्स का इतना असर सायद नहीं पड़ता इन्होंने आयरुवेधिक ट्रीटमेंट लिया और काफी इलाज भी करवाया लेकिन कोई फाइदा हुआ नहीं इसके बाद ए राजिंदरन सर ने इस लुक को ही अपना निव लुक बना लिया और दोस्तों इसी लुक ने आगे चलकर इनको फिल्मों में काम करने का मौका दिया हलाकि इस एक्सिडेंट से पहले ये अमरम जेंटल मैन और लीजा लीजा जैसी फिल्मों में छोटे मोटे साइड गुंडे के रोल में नजर आ चुके थे जिसमें इनको क्रेडिट तक नहीं दिया गया था दोस्तों सबसे पहले सेथु फेम डिरेक्टर बाला की नजर इन पर पढ़ी वे उस समय पीथा मगन मोई बना रहे थे और इस फिल्म में जेल वार्डन के रोल के लिए ए राजिंदरन को साइन किया गया और इस फिल्म में बकाइदा इनको क्रेडिट भी दिया गया इसके बाद ये थोटी जया, कड़ाई कुट्टाई और थलाई मगन जैसी फिल्मों में नजर आए अब इने फिल्मों में रोल्स आफर हो रहे थे इसलिए इन्होंने बतोर इस्टेंट मैं काम करना बंद कर दिया दोस्तो बाद में राजिंदरन सर्न ने इस बाद पर खुशी जाहिर करी कि इस एक्सिडेंट के बाद इनको फिल्मों में काम करने का मौका मिला और अब ये फिल्मों में रिसकी काम नहीं करते हैं जिस वज़ा से इनकी फैमिली भी काफी खुश है और दोस्तो सही माइने में जीना इसी का नाम है हमारे साथ जो हुआ है उसी को अपना कर हमें आगे बढ़ना चाहिए इसके बाद ये बाला की मोवी नान कदवल में में विलन के तौर पे नजर आए खंडावन के किरदार में ये खूब जमय और आगे चलके इनने कई अवार्ट्स के नॉमनेशन भी मिले है बस यहीं से राजिंदरन सर की खलनाईकी के चर्चे सुरू हो गए और इनको कई फिल्मों की ओफर आने लगे दोस्तो एक टाइम के बाद ए राजिंदरन सर को लगने लगा था कि ये टाइप कास्ट हो रहा है तुरंती इनोंने अपना जौनर चेंज कर लिया बस भासकरन में ये कॉमेडी रोल में नजर आए 2014 में ये थिरूडल पुलिस में नजर आए और इस बार इनोंने सभी लीड एक्टर्स को मात देकर पूरी लाइम लैट बटोल ले गए 2015 में ये डार्लिंग मोई में नजर आए ये एक कॉमेडी रोल था और इस फिल्म में इनके बार्ल लुक, थिन फिंगर और आवाद की वज़ा से थेटर्स में सीटियां और तालियां बजने लगी इनकी पॉपलर्टी इतनी बड़ी कि 2015 की मोवी थनीला गंडम के ट्रेलर में फिल्म के लीड हीरो से ज़्यादा इनके फूटेजेस को दिखाया गया फिल्म बुरी तरा से पिटी लेकिन राजिंदरन सर की चर्चा सारे एकबारों में हुई धीरे धीरे राजिंदरन सर ने साउट की चारों इंडस्टीस में अपना डेब्यू किया और अब तक 1500 से अधिक फिल्मों में काम कर चुके हैं इन फिल्मों में कंचिना 2, वेदलम, थेरी, रेमो, बुरूसली, मरसल, नोटा और चलो जैसी बड़ी फिल्में भी सामिल हैं दोस्तों बात करें इनके मेरिटल स्टेटस की तो मैं आपको बता दू राजिंदरन सर की एक बेहदी खुबसूरत वाइफ हैं जिनका नाम नलिनी नायर है इनकी साधी राजिंदरन सर के साउथ में पॉपलर्टी के बाद हुई है दोस्तों इनकी वाइफ ने इनके लुक को ध्यान ना देकर इनके टैलेंट को देखते हुए इनसे साधी करी है और ये दोनों अपनी मेरिटल लाइफ में काफी खुश नजर आते हैं तो दोस्तों ये रहा ए राजिंदरन सर पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो हो आपको राजिंदरन सर कैसे लगते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं साथी साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर के बारे में जाना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपक्राइब आपको में जाएं पस्ट करेंग आपको में जाएं लाइक हैं जाएंगाद प्लीज पस्टाइब आपको में जाएंगाद